banda jail में बंद बाहुबली मुख्तार अंसारी का निधन हो गया है। उनको एक तरीके से हार्ट अटैक आया था, जो अभी तक जानकारी हमें मिली है कि उन्हें banda jail में जब वो बंद थे, रोज़ा रखा हुआ था उन्होंने, उसके बाद उनको एक तरीके से वो बेहोश होकर गिर गए। उसके बाद डॉक्टर ने पहले जो शुरुआती जांच में उनको हार्ट अटैक की आशंका जताई। उसके बाद आनन फानन में उन्हें जेल से निकालकर बांदा के मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया, जहां उनकी निधन की खबर सामने आई। और जैसे ही ये खबर सामने आई तो गाजीपुर से उनका पूरा परिवार आनन फानन में banda jail के लिए रवाना हो गया है। आपको बता दें कि मुख्तार अंसारी जो है वो अंसारी परिवार जो कि गाजीपुर मऊ में बहुत सक्रिय है, एक राजनीतिक परिवार है, उसके हिस्से हैं। मुख्तार अंसारी मऊ से विधायक भी रह चुके हैं। उनके बेटे अब्बास अंसारी फिलहाल मऊ सदर से विधायक हैं, वो भी जेल में बंद हैं। उनके भाई Afzal Ansari गाजीपुर से बसपा से सांसद हैं, फिलहाल वो समाजवादी पार्टी के सिंबल पर वहां पर प्रत्याशी हैं। और इसके अलावा उनके बड़े भाई सिबगतुल्लाह अंसारी वो भी पॉलिटिक्स में हैं। उनके भतीजे मन्नू अंसारी वो भी विधायक हैं। तो कुल मिलाकर एक राजनीतिक परिवार है अंसारी परिवार। उनके निधन के बाद अब पूरा परिवार जो है आनन फानन में गाजीपुर से निकलकर banda jail पहुंच गया है। बीते दिनों बड़ा गंभीर आरोप Afzal Ansari ने लगाया था। उन्होंने ये बताया था कि किस तरीके से जेल में उनके साथ सुरक्षा की दिक्कतें हैं। साथ ही साथ ये भी कहा था कि उनको जहर दी जाने की आशंका है, क्योंकि इससे पहले भी मुख्तार अंसारी की तबीयत खराब हुई थी, तब उन्हें आईसीयू में भर्ती कराया गया था। अभी तक की जो जानकारी है, जब हम ये वीडियो शूट कर रहे हैं तब ये जानकारी है कि मुख्तार अंसारी के निधन के बाद गाजीपुर से पूरा अंसारी परिवार निकल गया है। उनके वकील ने, मुख्तार अंसारी के वकील ने इस पूरे घटनाक्रम से पहले जो कुछ कहा वो भी आप सुन सकते हैं।
हो सकता है जो आप जहर की बात कर रहे हैं कि लोगों जिन्होंने वो खाना चखा था उनकी तबीयत बिगड़ गई थी। कोर्ट ने क्या कुछ कहा था आपने जब ये बात कोर्ट के सामने रखी?
कोर्ट ने आपके जो है एक आदेश पारित किया जिसको मेल से तुरंत 21 मार्च को banda jail को भेज दिया गया और ये कहा गया कि तुरंत इनका इनका इलाज कराया जाए, क्योंकि हमारे वहाँ एडीजे हैं श्री कमलकांत श्रीवास्तव साहब, वो बहुत न्यायप्रिय अधिकारी हैं और उन्होंने सख्त आदेश किया था। और जो ये कहा जा रहा है कि हार्ट अटैक की बात, आपके मुख्तार अंसारी जैसे लोगों को हार्ट अटैक हो ही नहीं सकता है, क्योंकि कबूतर जैसे दिल वाले लोगों को ही हार्ट अटैक होता है।
फिलहाल एक तरफ आरोप है, दूसरी तरफ निधन है। फिलहाल इंतजार प्रशासन की तरफ से मेडिकल रिपोर्ट का है कि आखिर उस मेडिकल रिपोर्ट में क्या निकलकर सामने आता है। मुख्तार अंसारी के निधन के बाद गाजीपुर समेत तमाम इलाकों में फोर्स बढ़ा दी गई है। देखते रहिए UP Tak. नमस्कार।